बिल्कुल बाज़ार जैसी ब्लैक फारेस्ट केक आज हम घर में बनाएंगे। तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे ये केक जो है मैंने घर में बनाया है, इसे मैंने बाज़ार से ख़रीद के नहीं लाया है। आपको यकीन नहीं होगा, इस केक को बनाना बहुत ही आसान है और इसके लिए हमें ओवन की ज़रूरत नहीं होएगी और ना ही इसमें हम बटर डालेंगे और ना ही अंडा डालेंगे। और खाने में इसका टेस्ट बाज़ार से भी अच्छा है। और सारे टिप्स एंड ट्रिक्स मैं आपको इस वीडियो में दूंगी जिससे ब्लैक फारेस्ट केक बहुत ही अच्छा बन के तैयार होगा। तो चलिए देखते हैं इस रेसिपी को कैसे बनाया जाता है।
तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और वीडियो पसंद आए तो ज़्यादा से ज़्यादा इसे शेयर करें और लाइक करें।
ब्लैक फारेस्ट केक बनाने के लिए हम लेंगे तीन चौथाई कप दूध। ये रूम टेम्परेचर का दूध है। इसमें हम डालेंगे एक टीस्पून विनेगर और इसे हम मिला लेंगे। मिलाने के बाद इसे हम 10 मिनट के लिए साइड में रख देंगे। तो यहाँ पे मैंने मिला लिया है, इसे आप साइड में रख दें। अब हम बनाएंगे इसका ड्राई इंग्रेडिएंट्स। तो मैंने यहाँ पे एक बोल ले लिया है, इसके ऊपर हम डालेंगे एक छलनी और अब हम डालेंगे इसमें एक कप मैदा। तो टोटल मैं सवा कप मैदा का इस्तेमाल कर रही हूँ और एक चौथाई कप और मैंने मैदा डाल दिया। अब इसमें एक चौथाई कप ही हम डालेंगे कोको पाउडर। आप कोई भी ब्रांड का कोको पाउडर ले सकते हैं। एक टीस्पून हम डालेंगे इसमें बेकिंग पाउडर और हाफ टी स्पून हम इसमें डालेंगे बेकिंग सोडा। अब इन सभी चीज़ों को हम अच्छी तरह से छान लेंगे। तो ध्यान रहे, जब भी आप केक बनाएं ड्राई इंग्रेडिएंट्स को इस तरह से आप छलने के ऊपर डाल के ज़रूर से छान लें, क्योंकि ये जो मोटे-मोटे इसमें ये जो दाने होते हैं इससे जो है लम्स बनने का डर होता है। तो इसे हम छान के डालेंगे तो लम्स नहीं बनेंगे। तो यहाँ पे इसे मैंने छान लिया है। अब इसे हम मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद इसे हम साइड में रख देंगे। सवा कप मैदा से जो है हम एक पाउंड का केक आराम से बना सकते हैं। तो आपको एक पाउंड का केक बनाना है तो इतना ही मेज़रमेंट लें। अब हम बनाएंगे वेट इंग्रेडिएंट्स। तो यहाँ पे मैंने एक बोल ले लिया है, इसमें हम डालेंगे हाफ कप रिफाइन ऑयल। तो यहाँ पे आप कोई भी स्ट्रॉन्ग फ्लेवर का ऑयल ना डालें, प्लेन रिफाइन ऑयल ही डालें। अब इसमें हम डाल देंगे हाफ कप ही कंडेंस मिल्क। यहाँ पे मैं चार चम्मच के आसपास पिसी हुई चीनी डाल रही हूँ। अगर आप कंडेंस मिल्क का इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं तो यहाँ पे चीनी की मात्रा थोड़ा ज़्यादा ले लें। अब इसमें हम डालेंगे एक चम्मच के आसपास चॉकलेट एसेंस। आपके पास जो भी एसेंस हो उसे आप डाल सकते हैं और इसे हम अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। तो यहाँ पे एक चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगी, जिस कंटेनर में आप ऑयल ले उसी में आप बाद में कंडेंस मिल्क डालें, क्योंकि कंडेंस मिल्क जो है चिपक जाती है कोई भी कंटेनर में। तो आप ऑयल डालने के बाद उसमें कंडेंस मिल्क डालेंगे तो कंटेनर में बिल्कुल भी कंडेंस मिल्क चिपकेगी नहीं और निकालने में बहुत ही आसानी होगी। ये बहुत बड़ी टिप है, इसे आप ज़रूर ध्यान में रखें। यहाँ पे मैंने एक मिनट जितना इसे फेंट लिया, आप देख सकते हैं इसे फेंटना बहुत ज़रूरी है। फेंटने के बाद इसमें हम डालेंगे जो हमने दूध और विनेगर को मिला के रखा हुआ था, इसे हम इसमें डाल देंगे और इसे भी हम एक मिनट जितना अच्छी तरह से फेंट लेंगे। तो इसे फेंटना बहुत ज़रूरी है, इसे आप ज़रूर से एक मिनट जितना फेंट लें। तो यहाँ पे मैंने एक मिनट जितना इसे फेंट लिया है, आप देख सकते हैं।
एक मिनट फेंटने के बाद इसमें हम डालेंगे जो हमने ड्राई इंग्रेडिएंट्स बना के रखा हुआ है। सारा हम एक बार में नहीं डालेंगे, हाफ जितना इसे हम एक बार में डाल लेंगे। उसके बाद इसे हम फेंट लेंगे, उसके बाद हाफ जो है हम बाद में डालेंगे। तो यहाँ पे इसे हम ज़्यादा नहीं फेंटेंगे, इस बात का आप ज़रूर ध्यान रखें, इसे ओवर मिक्स बिल्कुल भी ना करें। थोड़ी देर फेंटने के बाद यहाँ पे जो है बाकी बचा हुआ ड्राई इंग्रेडिएंट्स भी हम डाल देंगे और उसे भी हम अच्छी तरह से मिला लेंगे। तो यहाँ पे इसे हमें फेंटना नहीं है, बस मिलाना है, इस बात का आप ज़रूर ध्यान रखें। ओवर मिक्स करने से केक में जो है बहुत सारे क्रैक्स आ जाते हैं और केक जो है स्पंजी नहीं बनती है। इस बैटर को हमें उतना देर ही मिक्स करना है जितना देर में ये स्मूथ बन जाए। यहाँ पे मैंने करीब करीब 30 से 40 सेकंड जितना इसे फेंटा है। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये बहुत ही स्मूथ बन चुकी है। यहाँ पे मैं आपको कंसिस्टेंसी दिखा रही हूँ, ये रिबन कंसिस्टेंसी की होनी चाहिए। जब भी आप बैटर को गिराएँ तो इस तरह से ये रिबन की तरह गिरना चाहिए। तो यहाँ पे बैटर जो है रेडी हो चुका है, इससे ज़्यादा इसे हम नहीं फेंटेंगे। अब हम एक स्पैचुला से इसमें साइड में लगे हुए बैटर को हम एक साथ कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं बैटर जो है बहुत ही अच्छी तरह से रेडी हो चुकी है। अब यहाँ पे अब हम इसे साइड में कर लेंगे और एक केक टिन को हम रेडी कर लेंगे। तो यहाँ पे थोड़ा सा इसमें आप ऑयल डाल दें या इसे आप बटर से भी ग्रीस कर सकते हैं। इसे हम इस तरह से मिला लेंगे। मिलाने के बाद इसमें हम डालेंगे साइड में भी अच्छी तरह से ऑयल से इसे आप ग्रीस कर लें और इसे हम इसके अंदर हम डालेंगे बटर पेपर। बटर पेपर आपके पास ना हो तो इसी तरह आप मैदा थोड़ा सा इसमें डस्ट कर लें, उसके बाद इसमें बैटर को डालें। तो ऊपर भी हम ऑयल लगा देंगे अच्छी तरह से। अब इसके अंदर हम बैटर को डाल देंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं बैटर जो है कितनी अच्छी तरह से गिर रही है रिबन कंसिस्टेंसी में। तो ध्यान रहे बैटर को हमें ऐसा ही बनाना है, तब जाके हमारी केक जो है बहुत अच्छी सॉफ्ट और स्पंजी बनेगी। तो यहाँ पे बैटर को मैंने डाल दिया है। अच्छी तरह से बैटर को डालने के बाद इसे हम दो से तीन बार टैप कर देंगे। तो यहाँ पे इस तरह से आप इसे टैप कर दें ताकि जो एयर बबल्स है वो निकल जाएंगे। तो यहाँ पे ये लेवल में भी आ जाएगा। तो यहाँ पे मैंने टैप कर दिया। अब यहाँ पे मैंने पहले से ही पंद्रह मिनट पहले से ही कढ़ाई को प्रीहीट के लिए रख दिया था लो फ्लेम पे। कढ़ाई के अंदर मैंने नमक डाला है। नमक का कलर चेंज है क्योंकि इससे मैंने छः से सात बार बेकिंग किया हुआ है। तो नमक को आप रीयूज़ कर सकते हैं और इसके अंदर एक स्टैंड लगा दें आप, अगर आपके पास स्टैंड ना हो तो एक कटोरी या कोई भी प्लेट डाल सकते हैं। अब इसके अंदर ये जो हमारा बैटर है इसे हम डाल देंगे और ढक्कन लगा देंगे। और ढक्कन लगाने के बाद करीब करीब इसे हम तीस से चालीस मिनट के लिए बेक कर लेंगे। चालीस मिनट के बाद इसे आप चेक कर लें, अगर ये केक नहीं बेक हुई है तो दस मिनट और आप इसे ज़्यादा बेक करें। अब हम बना लेते हैं चॉकलेट सेविंग्स। तो यहाँ पे मैंने डार्क कंपाउंड चॉकलेट लिया है, ये मोट कंपनी का है, आप कोई भी ब्रांड का ले सकते हैं। तो यहाँ पे ध्यान रहे डेयरी मिल्क वगैरह ना लें, डार्क चॉकलेट ही ले। तो यहाँ पे एक पीलर से हम जो पोटैटो पीलर होते हैं हमारे घर में, उससे हम इसे पील कर लेंगे। तो ये छोटे वाले जो सेविंग्स है उसके लिए हम फ्रिज से डायरेक्ट कंपाउंड चॉकलेट को निकाल के इस तरह से पील करेंगे। ये छोटे वाले सेविंग्स भी हमें ब्लैक फॉरेस्ट के लिए चाहिए होता है। और मोटे वाले सेविंग्स के लिए हम इस चॉकलेट को 15 मिनट कम से कम पहले फ्रिज से निकाल के बाहर रख देंगे। उसके बाद जब इसे हम पील करेंगे तो मोटे-मोटे सेविंग्स निकलेंगे। वो मोटे-मोटे सेविंग्स भी हमें ब्लैक फॉरेस्ट केक के लिए चाहिए होता है। तो यहाँ पे दोनों तरह का सेविंग्स आप निकाल लेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं मोटे वाले सेविंग्स कितनी अच्छी तरह से निकल रहे हैं। अब इसे हम फ्रिज में रख देंगे ताकि ये मेल्ट ना होए। तब तक हम बना लेंगे अपना चेरी सिरप। तो यहाँ पे मैंने एक पतीला ले लिया है। अब इसमें मैं ले रही हूँ 10 से 12 चेरी के पीसेस। ये कैन वाली चेरी जो आती है ये वही वाली चेरी है। तो इसे अब हम कट कर लेंगे छोटे-छोटे पीसेस में। तो यहाँ पे इसे आप कट कर लें ताकि इसका हम सिरप बना सकें। तो यहाँ पे अगर आपके पास चेरी ना हो तो आप क्या करें, चीनी और पानी को मेल्ट करके शुगर सिरप बना लें, उससे भी आप इसे केक को मॉइस्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे मेरे पास चेरी पड़ी हुई थी तो मैं इसे डाल रही हूँ। ब्लैक फॉरेस्ट केक में चेरी का जो फ्लेवर है बहुत ही अच्छा लगता है, इसीलिए आपके अगर आपके पास हो तो इसे आप ज़रूर डालें। तो यहाँ पे मैंने कट कर लिया है। अब इसमें हम डाल देंगे जो सिरप बचा हुआ रहता है कैन के अंदर, वो भी हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा। अब इसके ऊपर से हम डालेंगे एक कटोरी जितना पानी और चीनी डालेंगे हम। यहाँ पे मैं पिसी हुई चीनी डाल रही हूँ चार चम्मच के आसपास, आप चाहें तो नॉर्मल चीनी भी डाल सकते हैं। और इसे हम मिला लेंगे और मिलाने के बाद इसे हम पकाएंगे। तो यहाँ पे एक बॉयल आने तक इसे आप पका लें हाई फ्लेम पे। तो यहाँ पे इसे हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। उसके बाद इसे हम गैस पे पकने के लिए रख देंगे। तो यहाँ पे ये बॉयल आ चुकी है, आप देख सकते हैं। अब इसे हम मिला लेंगे और मिलाने के बाद इसे हम कम से कम चार से पाँच मिनट तक पका लेंगे लो फ्लेम पे। तो यहाँ पे ध्यान रहे फ्लेम को आप लो करके चार से पाँच मिनट तक इसे आप ज़रूर पकाएं, जब तक कि चेरी जो है अच्छी तरह से सॉफ्ट ना हो जाए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं चार से पाँच मिनट पकने के बाद ये रिड्यूस भी हो चुकी है। तो यहाँ पे इसे हम चेक कर लेंगे, ये दबा के आप चेक कर ले, अगर ये नरम हो चुकी है तो ये रेडी हो चुकी है। तो इसे अब हम ठंडा करने के लिए रख देंगे। जब तक ये ठंडा हो रही है तब तक हम क्रीम को बीट कर लेते हैं। यहाँ पे हम लेंगे दो कप के आसपास व्हिपिंग क्रीम। तो यहाँ पे ये देख सकते हैं क्रीम के अंदर जो है आइस क्रिस्टल नहीं होना चाहिए। क्रीम को आप दो घंटे पहले फ्रीजर से निकाल के बाहर रख दें। अगर इसमें आइस क्रिस्टल होगी तो ये अच्छी तरह से बीट नहीं होएगी, तो इस बात का आप ज़रूर ध्यान रखें। अब इसे हम इलेक्ट्रिक बीटर से लो स्पीड में दो से तीन मिनट तक बीट करेंगे। तो ध्यान रहे स्टार्टिंग में हम इसे लो स्पीड में ही बीट करेंगे। तो दो से तीन मिनट तक इसे आप बीट करते रहें और दो से तीन मिनट के बाद आप देखेंगे थोड़े-थोड़े पिक्स आने शुरू हो जाएंगे। तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे थोड़े-थोड़े इसमें सॉफ्ट पिक्स आने शुरू हो चुके हैं। तब यहाँ पे हम स्पीड को हाई कर देंगे और हाई स्पीड में इसे हम दो से तीन मिनट जितना और बीट करेंगे। तो टोटल हमें चार से पाँच मिनट लगते हैं क्रीम को बीट करने में। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं ये थोड़े-थोड़े हाई पिक्स आने शुरू हो चुके हैं। तो यहाँ पे मैं आपको ऊपर उठा के दिखा रही हूँ, ये देख सकते हैं ये नहीं गिरेंगे, तो इसका मतलब है क्रीम जो है थोड़ा-थोड़ा रेडी हो चुका है। इस स्टेज में हम चीनी डालेंगे। तो यहाँ पे पिसी हुई चीनी का इस्तेमाल करें, अगर आपके क्रीम में ऑलरेडी चीनी है तो इसे आप स्किप करें। तो यहाँ पे मैं चार चम्मच के आसपास चीनी डाल रही हूँ और चीनी डालने के बाद इसे हम फिर से बीट करेंगे। यहाँ पे आप व्हिपिंग क्रीम का ही इस्तेमाल करें, अमूल क्रीम का इस्तेमाल ना करें।
तो यहाँ पे व्हिपिंग क्रीम को बीट करने में कम से कम चार से पाँच मिनट लगते हैं। तो यहाँ पे करीब करीब मैंने और दो से तीन मिनट जितना चीनी डालने के बाद बीट कर लिया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं क्रीम जो है रेडी हो चुकी है। ये देखिए, ये आप उठाएँगे ना इस तरह से तो ये गिरेगी नहीं। इसका मतलब है कि क्रीम जो है अच्छी तरह से बीट हो चुकी है। तो इस तरह से आप उठा के देखें, ये देखिए गिरेगी नहीं। अगर आप इस बोल को उल्टा भी कर देंगे तो भी ये नहीं गिरेगी। और इससे ज़्यादा इसे आप बीट ना करें, क्योंकि अगर इसे आप ज़्यादा बीट करेंगे तो क्रीम जो है जब आप आइसिंग करेंगे क्रीम में क्रैक्स आ जाएंगे। तो ध्यान रहे इससे ज़्यादा हमें इसे बीट नहीं करना है। तो इस स्पैचुला की सहायता से ये जो एक्स्ट्रा क्रीम लगी हुई है इसे हम निकाल लेंगे और इसे हम फोल्ड कर देंगे। और फोल्ड करने के बाद इस क्रीम को हम कम से कम आधे घंटे के लिए फ्रिज में सेट होने के लिए रख देंगे। उसके बाद ही इससे हम आइसिंग करेंगे। करीब करीब 45 मिनट हो चुके हैं। तो चलिए एक बार केक को हम चेक कर लेते हैं। यहाँ पे केक ज़्यादा पफ होने के कारण ढक्कन में थोड़ा सा लग गया है, तो इसमें डरने वाली कोई बात नहीं, क्योंकि ऊपर वाले पार्ट को हम कट करके हटा देते हैं। तो यहाँ पे एक टूथपिक डाल के इस तरह से आप चेक कर लें। यहाँ पे देख सकते हैं टूथपिक जो है एकदम क्लीन निकली हुई थी, तो इसका मतलब है केक जो है अच्छी तरह से बेक हो चुकी है। तो इसे अब हम निकाल लेंगे। इसके ऊपर हम एक किचन टॉवल लगा देंगे ताकि ये ऊपर से ड्राई ना हो और इसे हम पूरी तरह से ठंडा होने देंगे। ठंडा होने के बाद ही इसे हम कट करेंगे। तो ध्यान रहे इसे ठंडा होने के बाद ही कट करना है। तो ये मैंने केक को करीब करीब दो घंटे जितना ठंडा कर लिया है और दो घंटे के बाद यहाँ पे देख सकते हैं ये बिल्कुल भी ठंडा हो चुका है। अब इसे हम साइड से एक चाकू से स्क्रैच कर लेंगे ताकि ये आसानी से निकल जाए। तो यहाँ पे चाकू से इसे स्क्रैच कर दिया। अब इसे हम एक प्लेट में डाल के इसे डिमोल्ड कर लेंगे। तो यहाँ पे इस तरह से आप इसे डिमोल्ड कर लें और डिमोल्ड करने के बाद ये जो बटर पेपर है इसे हम निकाल देंगे। तो यहाँ पे इसे आप सावधानी से निकाल लें और निकालने के बाद इसे हम सीधा कर लेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं केक जो है बहुत ही अच्छी तरह से जालीदार बनी हुई है और बहुत ही सॉफ्ट बनी हुई है, आप देख सकते हैं। ये देखिए, इसे हम सीधा कर लेंगे और सीधा करने के बाद केक को हम टर्न टेबल के ऊपर रख देंगे। यहाँ पे ये ऊपर वाला जो हिस्सा है इसे हम एक ब्रेड कटर्स नाइफ से इसे हम कट कर लेंगे। तो ध्यान रहे यहाँ पे जो है आप ब्रेड कटिंग वाला नाइफ ही लें, घर में जो हम इस्तेमाल करते हैं उस नाइफ से आप इसे कट ना करें। तो यहाँ पे ये जो ऊपर वाला हिस्सा है इसे हम एकदम कट कर लेंगे ताकि ये लेवल में आ जाए और इसे हम हटा लेंगे। हटाने के बाद इसे हम लेयर्स में कट कर लेंगे। तो यहाँ पे मैं केक में तीन लेयर में कट कर रही हूँ, आप चाहें तो इसे दो लेयर में भी कट कर सकते हैं। तो यहाँ पे इसे आप इस तरह से टर्न टेबल को घुमा घुमा के कट करें। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं मैंने एक लेयर कट कर लिया है। ये देखिए केक जो है कितनी जालीदार बनी है, आप देख सकते हैं। ये देखिए तो केक बहुत ही अच्छी तरह से बेक हुई है, आप देख सकते हैं। तो इसे हम साइड में रख लेंगे और एक और लेयर इसका हम कट कर लेंगे। तो यहाँ पे इसे आप इस तरह से घुमा घुमा के, अगर आपके पास टर्न टेबल नहीं है तो आप एक कटोरी के ऊपर प्लेट डाल के प्लेट को इस तरह से घुमा घुमा के कट कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक और लेयर कट कर लिया है।
तो ये देखिए केक जो है बहुत ही अच्छी तरह से बेक हुई है। तो यहाँ पे इसे अब हम रख लेंगे। तीनों लेयर हमारी रेडी हो चुकी है। तो यहाँ पे टर्न टेबल को थोड़ा सा हम क्लीन कर लेंगे। उसके बाद टर्न टेबल टर्न टेबल के ऊपर हम एक केक बोर्ड लगा देंगे। अगर आपके पास केक बोर्ड नहीं है तो आप टर्न टेबल के ऊपर ही केक को असेंबल कर सकते हैं। तो यहाँ पे अब हम केक बोर्ड के ऊपर थोड़ा सा क्रीम लगा देंगे ताकि केक जो है इधर उधर हिले नहीं और सेट हो जाए एक ही जगह। अब इसके ऊपर हम एक लेयर को डाल देंगे इस तरह से। अब इसके ऊपर हम चेरी सिरप से इसे हम मॉइस्ट कर देंगे। तो यहाँ पे चेरी सिरप जो है अच्छी तरह से ठंडा हो चुका है। इसे हम मिला लेंगे और मिलाने के बाद इससे हम अच्छी तरह से केक को मॉइस्ट करेंगे। तो यहाँ पे आप अच्छी क्वांटिटी में इसे केक के ऊपर डालें और डालने के बाद इसे आप अच्छी तरह से मॉइस्ट करें, क्योंकि केक जो है इससे ही बहुत ही मॉइस्ट बनेगी। तो यहाँ पे मैंने अच्छी तरह से इसे डाल दिया है, साइड्स में, कॉर्नर्स में, चारों तरफ आप इसे अच्छी तरह से डालें और थोड़े-थोड़े ये चंक्स भी आप इसके ऊपर डाल सकते हैं, इससे भी बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। तो यहाँ पे अच्छी तरह से मैंने इसे मॉइस्ट कर लिया है। अब इसके ऊपर हम डालेंगे क्रीम और अच्छी क्वांटिटी में क्रीम डालने के बाद इसे हम स्पैचुला से स्प्रेड कर लेंगे। तो केक के ऊपर पूरी तरफ से आप इसे स्प्रेड कर लें। तो यहाँ पे और थोड़ा सा क्रीम इसके ऊपर डाल दें और डालने के बाद इसे हम अच्छी तरह से इसे हम स्प्रेड कर देंगे चारों तरफ। तो यहाँ पे स्प्रेड कर लिया है मैंने अच्छी तरह से, आप देख सकते हैं। अब इसके ऊपर हम थोड़ा सा लगाएंगे चोको चिप्स। अगर आपके पास चोको चिप्स ना हो तो आप चॉकलेट को ग्रेट करके भी इसके ऊपर डाल सकते हैं। जब केक को आप खाएंगे ना तो इसका बाइट्स बहुत ही अच्छा आता है, तो चोको चिप्स आप ज़रूर डालें। तो यहाँ पे मैंने अच्छी क्वांटिटी में इसे डाल दिया है। अब इसके ऊपर हम एक केक का लेयर डालेंगे। तो इस तरह से हाथों से आप इसे प्रेस कर दें ताकि ये चिपक जाए। और फिर से हम वही प्रोसेस को रिपीट करेंगे। फिर से हम जो ये चेरी सिरप है इसे हम अच्छी तरह से केक के ऊपर मॉइस्ट करेंगे और करने के बाद फिर से हम क्रीम डालेंगे और क्रीम डालने के बाद इसे हम फिर से केक को कवर करेंगे। तो यहाँ पे इसे आप अच्छी तरह से स्प्रेड कर लें और स्प्रेड करने के बाद साइड्स में भी आप इसे कवर कर लें। तो यहाँ पे इस तरह से आप साइड्स को भी कवर करते रहें। तो यहाँ पे इस तरह से घुमा के आप साइड्स को भी अच्छी तरह से कवर कर लें। अब इसके ऊपर फिर से हम चोको चिप्स डाल देंगे। तो यहाँ पे अच्छी क्वांटिटी पे आप ज़रूर डालें। तो यहाँ पे मैंने डाल दिया है। अब फिर से हम इसके ऊपर एक केक के का लेयर डालेंगे। तो ये थर्ड लेयर है, ये लास्ट लेयर है हम लोग का। इसे हम अच्छी तरह से प्रेस कर देंगे हाथ से ताकि ये चिपक जाए। अब इसके ऊपर जो हमारा सिरप है, जो चेरी सिरप है, इसे हम लगा देंगे। उसके बाद अच्छी क्वांटिटी में यहाँ पे हम क्रीम डालेंगे और केक को हम पूरी तरह से कवर करेंगे। तो यहाँ पे केक को हम अच्छी तरह से साइड से भी कवर करेंगे। तो यहाँ पे अच्छी तरह से मैंने इसे कवर कर लिया है, आप देख सकते हैं। और केक बोर्ड के ऊपर जो क्रीम लगी हुई है उसे आप एक टिश्यू पेपर से साफ़ कर लें। तो यहाँ पे देख सकते हैं केक जो है अच्छी तरह से कवर हो चुकी है।
अब इसे हम क्या करेंगे, फ्रिज में रखेंगे। तो यहाँ पे मैं आपको दिखा रही हूँ चारों तरफ से जो है अच्छी तरह से ये कवर हो चुकी है। तो इसे अब हम फ्रिज में कम से कम एक घंटे के लिए रख देंगे ताकि केक जो है अच्छी तरह से सेट हो जाए। तब तक हम जो बची हुई क्रीम है उसे हम एक ग्लास में डाल के पाइपिंग बैग में भर लेंगे। तो यहाँ पे एक ग्लास ले ले आप, अब इसके अंदर एक पाइपिंग बैग ले ले और इसके अंदर जो है हम क्रीम को फिल करेंगे। तो यहाँ पे देख पा रहे हैं आप, इस तरह से हम उल्टा कर देंगे। उल्टा करने के बाद इस तरह से हम क्रीम को इसके अंदर डालेंगे। तो यहाँ पे जो बची हुई क्रीम है ना उसे आप इसमें डाल दें और डालने के बाद एक चम्मच से अंदर की तरफ इसे प्रेस कर दें। ये देख सकते हैं आप, मैं अंदर की तरफ इसे प्रेस कर रही हूँ। और जितनी भी क्रीम बची हुई है इस पाइपिंग बैग में आप डाल दें और चम्मच की सहायता से इसे आप अंदर की तरफ दबा दें। इस तरह से दबाने के बाद इसे हम पाइपिंग बैग को अच्छी तरह से सीधा कर लेंगे। तो यहाँ पे मैं आपको दिखा रही हूँ, इस तरह से हमें इसे सीधा करना है। और सीधा करने के बाद ये देख सकते हैं आप, सीधा कर लें। और सीधा करने के बाद ये जो क्रीम है इसे हम अंदर की तरफ इस तरह से पुश कर देंगे ताकि क्रीम जो है अंदर की तरफ चली जाए। और पाइपिंग बैग में मैंने एक स्टार नोजल पहले से ही लगा लिया था। तो यहाँ पे केक जो है एक घंटा हो चुका है, इसे हम निकाल लेंगे। और निकालने के बाद ये जो हमने पाइपिंग बैग में क्रीम डाला है इससे हम इस तरह से फ्लावर बना देंगे। तो यहाँ पे आप स्टार नोजल की सहायता से इस तरह से फ्लावर बना दें। तो यहाँ पे मैंने एक फ्लावर बना दिया है अच्छी तरह से। तो यहाँ पे देख सकते हैं बहुत ही आसान है इसे बनाना। इस तरह से बनाने के बाद अब इसके ऊपर हम थोड़ा सा और पिक बना देंगे। तो आपको जिस तरह से इसे डेकोरेट करना है उस तरह से आप इसे डेकोरेट कर सकते हैं। अब इसके ऊपर हम चेरी लगा देंगे और चेरी लगाने के साथ ही ब्लैक फारेस्ट केक का जो है लुक आने लगता है। तो देख सकते हैं केक जो है कितना प्यारा लग रहा है यहाँ पे। अब इसके अंदर हम डालेंगे चॉकलेट सेविंग्स जो हमने उस समय तैयार करके रखा हुआ था। ये जो मोटे वाले चॉकलेट सेविंग्स है इसे हम अंदर की तरफ डालेंगे और डालने के बाद ये देखिए कितना प्यारा लग रहा है ये केक। लग रहा है ना कि इसे हमने मार्केट से ख़रीद के लाया है। और साइड में जो है हम छोटे वाले जो हमने चॉकलेट सेविंग्स बनाए हुए थे उसे हम इस तरह से चिपका देंगे। ये देखिए इस तरह से आप इसे चिपका दें और इसे चिपकाने के साथ साथ ही ब्लैक फारेस्ट केक का लुक आने लगता है। तो ये दिख रहा है ना कितना प्यारा सा केक बन के तैयार हुआ है। और ये जो नीचे चॉकलेट सेविंग्स गिरे हुए हैं इसे आप निकाल लें इस तरह से और निकालने के बाद इसे आप साफ़ कर लें। और साफ़ करने के साथ साथ ही आप देख सकते हैं कितना प्यारा सा केक जो है बन के तैयार हो चुका है। और अगर आपके पास क्रीम बची हुई है तो इस तरह से आप नीचे में जो इस तरह से डिज़ाइन कर सकते हैं। अगर क्रीम नहीं बची है तो कोई बात नहीं, इस तरह से भी केक बहुत ही सुंदर दिखता है। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा डिज़ाइन कर दिया है। तो देख सकते हैं कितना सुंदर सा केक बन के तैयार हुआ है। तो इस केक को आप एक बार ज़रूर से बना के देखें, ये खाने में बहुत ही टेस्टी बनती है, मार्केट से भी अच्छी। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर से एक बार ट्राई करें। और अगर वीडियो पसंद आया हो तो ज़्यादा से ज़्यादा इसे फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।